Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं 7 November 2023 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्री सोमनाथ ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में पुनः किसे चुना गया है? तो सोमनाथ ट्रस्ट के फिर से अध्यक्ष बने हैं नरेंद्र मोदी जी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को 5 वर्ष के कार्यकाल के लिए श्री सोमनाथ ट्रस्ट का अध्यक्ष चुना गया है। यह पहली बार है कि किसी अध्यक्ष को 5 साल के लिए चयनित किया गया है। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार श्री सोमनाथ ट्रस्ट का अध्यक्ष बनाया गया है। पीएम मोदी जो है पहली बार 2021 में श्री सोमनाथ ट्रस्ट के अध्यक्ष बने थे और अब वो तीसरी बार फिर से अध्यक्ष बन चुके हैं। दोस्तों, ये जो श्री सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट है, ये सोमनाथ मंदिर का ट्रस्ट है, इसी के अध्यक्ष बनाए गए हैं पीएम मोदी। दोस्तों, बात करते हैं सोमनाथ मंदिर की, तो यह गुजरात राज्य में स्थित है और गुजरात राज्य में प्रभास पाटन बेरावल में स्थित है और यह एक हिंदू मंदिर है। भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंग मंदिरों में से पहला मंदिर माना जाता है सोमनाथ मंदिर को। दोस्तों, इस मंदिर को आक्रांताओं के द्वारा नष्ट करने की भी कोशिश की गई थी। जैसे महमूद गजनवी ने सन 1025 में इस मंदिर पर हमला किया था और जितनी मंदिर की संपत्ति थी उसको लूटा था और इसे लगभग नष्ट कर दिया था। वर्तमान में जो सोमनाथ मंदिर है उसका निर्माण गुजरात की चालुक्य वास्तुकला शैली में 1951 में किया गया था। तो ये आप देख पा रहे हैं, ये है सोमनाथ मंदिर। चलिए दोस्तों, हाल ही में की गई कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां डिस्कस कर लेते हैं। जैसे Deepesh Nanda Tata power renewable energy के सीईओ और एमडी बने हैं। साइमा वाजेद WHO के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की क्षेत्रीय निदेशक बनी है। राजकुमार राव चुनाव आयोग के नेशनल आइकॉन बने हैं। एम एस धोनी एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। कैटरीना कैफ को घड़ी की कंपनी राडो का ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। आदित्य पुरी डेलॉइट के वरिष्ठ सलाहकार बने हैं। मुनीश कपूर आरबीआई के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं। Sachin Tendulkar cricket world cup 2023 के ग्लोबल एम्बेसडर बने हैं। तो ये हैं हाल ही में की गई कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां। दोस्तों, आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram Channel से जुड़ जाइएगा। आपको टेलीग्राम पर जाना है, Studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा और इस चैनल को ज्वाइन करना है तो आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा।
आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि जो अक्टूबर माह की ई बुक है वो अब लॉन्च हो चुकी है, तो उसे आप ऐप से प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ऐप डाउनलोड करना है। ऐप आप दो माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं, या तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी गई है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर प्ले स्टोर पर आप जाइए, Studykar आप सर्च करिए तो हमारा जो ऐप है वो मिल जाएगा। इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। जैसे आप इंस्टॉल करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। आप ई बुक पर जाएंगे तो आपको अक्टूबर माह की, सितंबर माह की जो ई बुक है वो मिल जाएगी, तो यहाँ से आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी जो वेबसाइट है उसके माध्यम से भी आप डायरेक्ट प्राप्त कर सकते हैं ई बुक को। वेबसाइट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों आपके लिए एक WhatsApp Channel भी बनाया गया है, तो WhatsApp Channel से भी आप जुड़ जाइएगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी में महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी किसने जीती है? आंसर हो जाएगा भारत ने। तो दोस्तों भारतीय महिला हॉकी टीम ने एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी का खिताब अभी हाल ही में जीता है और फाइनल मुकाबले में भारत ने जापान को चार शून्य से हरा करके यह मुकाबला जीता है। दोस्तों भारत ने दूसरी बार यह खिताब अपने नाम किया है। इससे पहले भारत ने 2016 में अपना पहला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी का खिताब जीता था, तो इस बार उन्होंने दूसरी बार यह खिताब जीता है। दोस्तों याद रखिएगा कि ये जो फाइनल मुकाबला था ये झारखंड की राजधानी रांची में आयोजित किया गया था। भारतीय महिला टीम की कप्तान को भी आप याद रखिएगा कौन है, सविता पुनिया। अब हम स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ important current affairs को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर को 50 मीटर राइफल थ्री पी स्पर्धा में गोल्ड मेडल हासिल हुआ है। दोस्तों ऐश्वर्य प्रताप सिंह का जो संबंध है वो शूटिंग से है और यह मध्य प्रदेश राज्य से रिलेटेड हैं। इंग्लैंड के क्रिकेटर रहे हैं डेविड विली, तो उन्होंने अभी हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। वानखेड़े स्टेडियम जो कि मुंबई में है, वहां पर सचिन की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। तो मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण वानखेड़े स्टेडियम में किया गया है। सऊदी अरब 2034 के फीफा विश्व कप की मेजबानी करेगा। और दोस्तों लियोनेल मेसी ने आठवीं बार बैलन डी ओर पुरस्कार अभी हाल ही में जीता है। याद रखिएगा लियोनेल मेसी फुटबॉल से रिलेटेड हैं और इनका संबंध अर्जेंटीना से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना गया है? आंसर हो जाएगा एआई। तो दोस्तों एआई शब्द को कॉलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2023 चुना गया है। एआई का मतलब है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो कॉलिंस डिक्शनरी ने एआई को 2023 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है। एआई हमारे दैनिक जीवन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बढ़ती प्रमुखता को दर्शाता है। दोस्तों 2022 में वर्ड ऑफ द ईयर परमा क्रिसिस को चुना गया था। हाल ही में कॉलिंस डिक्शनरी में एक शब्द जोड़ा गया है, उस शब्द का नाम है बज बॉल। तो इस पॉइंट को भी आप नोट कर लीजिएगा। दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? तो कंप्यूटर द्वारा नियंत्रित रोबोट या फिर मनुष्य की तरह इंटेलिजेंस तरीके से सोचने वाला सॉफ्टवेयर बनाने का जो तरीका होता है उसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, ईडी की सिफारिश पर सरकार ने कितने अवैध सट्टेबाजी प्लेटफॉर्मों पर प्रतिबंध लगा दिया है? आंसर हो जाएगा 22। तो अभी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा 22 अवैध सट्टेबाजी प्लेटफॉर्मों पर बैन कर दिया गया है। तो ईडी के द्वारा सिफारिश की गई थी और उसमें 22 अवैध सट्टेबाजी प्लेटफॉर्मों का जिक्र किया गया था, तो उन पर अभी हाल ही में बैन लगाया गया है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा महादेव बुक सहित 22 अवैध सट्टेबाजी ऐप्स और वेबसाइटों को बंद करने का आदेश दिया गया है। दोस्तों, बात करते हैं इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की यानी ईडी की। तो इसका गठन 1 मई 1956 को हुआ था। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। इसके प्रभारी निदेशक हैं राहुल नबीन और यह वित्त मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। और इसका काम होता है गलत तरीके से जो कमाया गया धन है, जिसे किसी तरीके से वैध बनाया गया हो, उस पर टैक्स छिपाया गया हो, उस पर छापेमारी करना इसका काम होता है। अगला क्वेश्चन है, स्वदेशी मिसाइल विध्वंसक पोत सूरत का अनावरण कहाँ किया गया है? तो दोस्तों, जो सूरत नामक पोत है उसका अनावरण अभी हाल ही में सूरत में ही किया गया है। अगला प्रश्न है, स्वदेशी मिसाइल विध्वंसक पोत सूरत का अनावरण कहाँ किया गया है? आंसर हो जाएगा सूरत में। तो दोस्तों, भारतीय नौसेना का एक नया स्वदेशी मिसाइल विध्वंसक पोत है जिसका नाम है सूरत। तो इसका अनावरण गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल के द्वारा सूरत में किया गया है और इस समारोह में नौसेना के प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार भी शामिल हुए थे। चलिए अब हम बात करते हैं मिसाइल विध्वंसक पोत सूरत की। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा 17 मार्च 2022 को मुंबई में इसे लॉन्च किया गया था। दोस्तों, यह गुजरात के किसी भी शहर के नाम पर रखा जाने वाला पहला युद्धपोत है और यह युद्धपोत वर्तमान समय में Mazagon Docks Ship Builders Limited Mumbai में निर्माणाधीन है। दोस्तों, एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है प्रोजेक्ट 15 बी। तो इसके तहत चार मिसाइल विध्वंसक का निर्माण किया जाना था। तो इसमें जो चौथा मिसाइल विध्वंसक है उसका नाम है सूरत और ये इस प्रोजेक्ट का आखिरी जहाज है। जो प्रोजेक्ट 15 बी है इसके अंतर्गत जो युद्धपोत बनाए गए हैं उनमें विशाखापत्तनम, मोरमुगाओ, इम्फाल और सूरत हैं। तो जो चौथा है इसका अभी हाल ही में अनावरण किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 24वीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा?
आंसर हो जाएगा इसका बांग्लादेश। तो दोस्तों, बांग्लादेश 2025 में 24वीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा। तो अभी हाल ही में विश्व तीरंदाजी एशिया कांग्रेस में चौदह दस वोटों से बांग्लादेश ने बोली जीत ली है, यानी कि इस मेजबानी के लिए चाइना जैसे देशों ने बोली लगाई थी, लेकिन ये बोली जीती है किसने? बांग्लादेश ने। विश्व तीरंदाजी एशिया कांग्रेस 3 नवंबर 2023 को बैंकॉक, थाईलैंड में आयोजित की गई थी और वहीं पर यह फैसला लिया गया है। अब हम बात करते हैं आगामी खेल प्रतियोगिताओं की। तो जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। तो 2024 का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है ये पेरिस फ्रांस में आयोजित किया जाएगा। 2028 का लॉस एंजल्स अमेरिका में और 2032 का ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। शीतकालीन ओलंपिक की बात करें तो 2026 का जो शीतकालीन ओलंपिक होगा ये मिलान और कॉर्टिना इटली में आयोजित किया जाएगा। ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल की बात करें तो 2026 का जो आयोजन है ये डकार सेनेगल में आयोजित किया जाएगा। एशियन गेम्स की बात करें तो 2026 के जो एशियन गेम्स हैं ये आइची नागोया जापान में आयोजित किए जाएंगे, 2030 के दोहा कतर में और 2034 के रियाद सऊदी अरब में आयोजित किए जाएंगे। दोस्तों, क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन 2023 में भारत में किया जा रहा है। अब आप कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि अगला यानी 2027 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा ये कहां पर आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मर्केटर पेट्रोलियम का 148 करोड़ रुपए में अधिग्रहण किसने किया है? आंसर हो जाएगा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने। तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा मर्केटर पेट्रोलियम नाम की जो कंपनी थी उसका 148 करोड़ रुपए में अधिग्रहण किया है। तो दोस्तों, सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, तो उसके द्वारा दिवाला कार्यवाही में लगभग 148 करोड़ रुपए में मर्केटर पेट्रोलियम का अधिग्रहण किया है। दोस्तों, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा यह बताया गया है कि जो मर्केटर पेट्रोलियम लिमिटेड है उसमें 100% हिस्सेदारी के अधिग्रहण के लिए नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल यानी एनसीएलटी की मुंबई पीठ ने मंजूरी दे दी है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की बात करें तो इसे स्थापित किया गया था 30 जून उन्नीस सौ उनसठ को। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। वर्तमान में श्रीकांत माधव वैद्य इसके अध्यक्ष हैं और यह भारत सरकार के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के स्वामित्व में एक भारतीय बहुराष्ट्रीय तेल और गैस कंपनी के रूप में काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्फ्यूज मिशन किस अंतरिक्ष एजेंसी ने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा नासा। तो अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, तो उसके द्वारा अभी हाल ही में इन्फ्यूज मिशन को लॉन्च किया गया है। यहाँ पर और भी अंतरिक्ष एजेंसियां हैं जैसे इसरो। तो इसरो की बात करें तो यह इंडिया की अंतरिक्ष एजेंसी है, जाक्सा जापान की और सीएनएसए चाइना की अंतरिक्ष एजेंसी है। तो दोस्तों, नासा के द्वारा integral field ultraviolet spectroscope experiment यानी इनक्यूज मिशन को लॉन्च किया है।
इस मिशन का लक्ष्य पृथ्वी से लगभग 2600 प्रकाश वर्ष दूर स्थित सुपरनोवा अवशेष सिग्नस लूप का अध्ययन करना है। यह मिशन तारों के जीवन चक्र को समझने का प्रयास करेगा। तो दोस्तों ये पॉइंट जो है नोट कर लीजिएगा। बात करते हैं नासा की, तो जो नासा का फुल फॉर्म होता है वो होता है national aeronautics and space administration. इसका गठन 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को किया गया था। हेडक्वार्टर इसका वाशिंगटन डीसी में है और इसके वर्तमान में प्रशासक हैं बिल नेल्सन। अगला क्वेश्चन है, आईक्यू एयर के वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन बना है? तो वो बना है दिल्ली। तो भारत की राजधानी दिल्ली दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर बना है और ये जो इंडेक्स जारी किया है ये जारी किया है आईक्यू एयर ने। तो दोस्तों स्विस ग्रुप है जिसका नाम है आईक्यू एयर, तो उसके द्वारा वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स जारी किया गया है अभी हाल ही का। तो उसमें दुनिया के 10 सबसे प्रदूषित शहरों में भारत की राजधानी टॉप पर है। कोलकाता पांचवें स्थान पर है और मुंबई छठवें स्थान पर है, जबकि पाकिस्तान का शहर लाहौर दूसरे नंबर पर है। अगर हम दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की बात करें तो इसमें दिल्ली पहले पर है और यहाँ की जो हवा की गुणवत्ता है वो खतरनाक बताई गई है और यहाँ का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 440 बताया गया है। लाहौर की बात करें तो लाहौर ये पाकिस्तान में स्थित है, यहाँ भी हवा की गुणवत्ता खतरनाक स्तर पर है और यहाँ का एयर क्वालिटी इंडेक्स 371 है। ढाका तीसरे नंबर पर है, यहाँ की हवा की गुणवत्ता खराब है। चौथे नंबर पर है कराची जो कि पाकिस्तान में है, पांचवें पर है कोलकाता, छठे पर है मुंबई और सातवें नंबर पर है सैनयांग जो कि चाइना में है। काठमांडू नेपाल में है, यह आठवें नंबर पर है। दुबई यूएई में है, ये नौवें नंबर पर है और दसवें नंबर पर है इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता। तो ये हैं दोस्तों दुनिया के 10 सबसे प्रदूषित शहर। चलिए बात करते हैं कल के Current Affairs की, यानी कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे, लास्ट में पूछेंगे आपसे एक क्वेश्चन जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो कल का पहला क्वेश्चन था, किस देश के राजा जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक भारत की 8 दिन की यात्रा पर आए हैं? भूटान। सीबीएसई किस देश में अपना क्षेत्रीय प्रशासनिक कार्यालय खोलेगा? यूएई में। पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना को कितने साल के लिए बढ़ाया गया है? 5 साल के लिए। भारतीय नौसेना ने किस समुद्री गश्ती विमान को अभी हाल ही में रिटायर किया है? तो I L thirty eight S D गश्ती विमान को रिटायर किया है भारतीय नौसेना ने। किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश की पुलिस के द्वारा जमानत पाने वाले आतंक के आरोपियों के पैर में जीपीएस लगाया जाएगा? जम्मू कश्मीर। भारत और किस देश ने श्रमिकों, छात्रों और प्रोफेशनल की आवाजाही को सुविधाजनक बनाने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इटली।
वनडे क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर के उनचास शतक के रिकॉर्ड की बराबरी करने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? विराट कोहली। जीएसटी के खिलाफ अपील दायर करने के लिए एक माफी योजना किसने शुरू की है? वित्त मंत्रालय ने। आयरन डोम रक्षा प्रणाली का भारतीय संस्करण कौन विकसित करेगा? डीआरडीओ। युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? 6 नवंबर को। दोस्तों, आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम भारत की प्रमुख पर्वत चोटियों के पार्ट थ्री को डिस्कस करेंगे। जैसे डोडा बेट्टा जो चोटी है वो नीलगिरी पर्वत पर है, तमिलनाडु में ये स्थित है, ऊंचाई है दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर। आरामकोंडा पूर्वी घाट आंध्र प्रदेश में है, ऊंचाई है एक हज़ार छह सौ अस्सी मीटर। बैलाडीला रेंज छत्तीसगढ़ में है, ऊंचाई है एक हज़ार दो सौ छिहत्तर मीटर। सोनसोगोर पश्चिम घाट गोवा में है और इसकी ऊंचाई है एक हज़ार एक सौ छियासठ मीटर। गिरनार गुजरात में है, ऊंचाई है एक हज़ार उनहत्तर मीटर। करोह पीक मोरनी हिल्स हरियाणा में है और इसकी जो ऊंचाई है वो है एक हज़ार चार सौ सड़सठ मीटर। पारसनाथ की बात करें तो ये झारखंड में है, ऊंचाई है इसकी एक हज़ार तीन सौ सत्तर मीटर। तो ये हैं दोस्तों भारत की प्रमुख पर्वत चोटियां। दोस्तों कल के Current Affairs में जो क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कब शुरू की गई थी, तो आंसर है इसका 2020। तो इसका जो आंसर है लगभग सभी लोगों ने 2020 बताया हुआ है। और बीच में एक क्वेश्चन पूछा था कि काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में है, तो ये असम राज्य में है, इसका भी आंसर बताया हुआ है। इसी प्रकार से दोस्तों आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाएं उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज का प्रश्न है, भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान कौन है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का।